इस वीडियो के अंदर मैं बात करूँगा यूनिवस्टी अफ सानियों के बारे में ये इटली की यूनिवस्टी है और गोवर्मेंट यूनिवस्टी है वर्ल्ड के अंदर इसकी रैंकिंग 2261 है इटली के अंदर 63 है यूरप के अंदर 739 है और अपने रीजन के अंदर ये यूनिवस्टी फाइफ नंबर पे आती है अगर हम इस यूनिवस्टी के कोर्सी की बात कर लें कि कौन से कोर्सी ये इंग्लिश के अंदर आफर कर रही है तो ये इस यूनिवस्टी सिर्फ एक कोर्स है जो ये इंग्लिश के अंदर आफर कर रही है और वो है मास्टर का प्रोग्राम Master Degree in Electronics Engineering for Automation and Sensing एक तो इन्होंने आपको कोर्स की description बताई हुई है पिर journal information फिर उसके बाद requirements for admission उस टाइप की नहीं चीज़ें बताई हुई है अगर हम इसके कोर्स description की बात कर लें तो main जो इसके दो कोर्स हैं जिसके अंदर ये offer कर रहे हैं अपना इनका जो syllabus है एक तो है automation और दूसरा है sensing technologies अगर हम इसके admission requirements की बात कर लें तो इन्होंने कहा हुई है कि वो इसके लिए admission ले सकते हैं और जो international students हैं उनके लिए उन्होंने कहा हुई है कि जी वो जो है वो पहले अपनी pre-valuation इन से करवाएंगे कि जी वो जो उन्होंने degree की हुई है foreign country से क्या वो इसके साथ match कर रही है कि नहीं कर रही है तो इसके लिए उन्होंने उसका तरीका कार एक बताया हुआ है कि जी आप application form जो है इसको फिल करें लेकिन मैंने इस application form को देखा है यह Italian के अंदर है और इसके अंदर कोई खास इतनी चीज भी नहीं है जो यह मांग रहे हैं अच्छा अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपन mention कैसे लेना है जैसे देखे इन्होंने यहां पर mention किया हुआ है before completing and submitting the application form candidates are invited to contact के इन दो professors के साथ आपने contact करना है आपने करना क्या है आपने इन दोनों को email करनी है और email के अंदर आपने अपना motivation letter cv अपना passport bachelor की degree bachelor का transcript इसके अलावा अपने दोनों reference letter आपने इन सब चीज़ों को इनको send करना है और PDF की form में हूँ वह साथ इनको आपने यह भी mention करना है मैं जो चीज़ें आपको भेज रहा हूँ यह मैं आपको pre admission के लिए भेज रह motivation के लिए बेज रहा हूँ जब आप उनको यह चीज़ेंगे तो थोड़े दिनों के बाद वो आपको reply कर देंगे कि जी आप इस degree के लिए eligible हैं के नहीं हैं जो आपने courses पड़े हुए हैं वो इसके साथ match कर रहे हैं के नहीं कर रहे हैं अगर तो आपको वो okay कर देंगे पिर में याद रखें मिलते हैं next video में